हाई गाईज वेलकम बैक टो और चैनल डियम नौलइज आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप कैलकुलेटर के अंदर किस तरीके से अपने फोटो और वीडियो को हाइट कर सकते हो यानि की छुपा सकते हो यहाँ पर आपको एप्लिकेशन हाइट करने का भी ऑप्शन मिल जाता है तो अगर आपको हाइट करना चाहते हो हाइट करके यूज करना चाहते हो तो भी आप कर पाओगे दिखने को नॉर्मल सा एक कैलकुलेटर है बट इसके अंदर आपको एक से बढ़कर एक फीचर मिल जाते हैं इस वीडियो को एंट तक देखी आपको पूरी डिटेल मैं दूँगा अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करिएगा चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो गाईस सबसे पहले प्ले स्टोर से एक छोटी सी अप इंस्टॉल कर लिजी प्ले स्टोर के सर्च बार में आपको टाइप करना है हाई डेक्स जैसी आप टाइप करके सर्च करोगे आपके सामने यह पाएगी इसका आइकन आप देख लिजी आपको यह अप इंस्टॉल करनी है देखने में बिल्कुल सा एक कल्गुलेटर आपको दिखेगा आप इसे इस्टॉल कर लिजीगा इंस्टॉल करने के बाद एप को ओपन करिएगा गैस मैं आपको बता दू इस वीडियो को बनाने में काफी एफट लगा है क्योंकि यहाँ पर जो एप है इसके स्क्रीन रिकॉर्ड नहीं हो रही थी इस वज़े से काफी प्रॉब्लम आ रही थी बट कैसे भी करके मैंने इसकी जो स्क्रीन है वो रिकॉर्ड कर दी है तो आप वीडियो को लाइक जरूर करिएगा इसकी आपको कहीं भी स्क्रीन रिकॉर्डिंग वाली वीडियो देखने को नहीं मिलेगी तो यह फर्स टाइम है पूरे यूटूब पर तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा तो गाईस जब आप पहली बार इस app को ओपन करोगे तो इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा तो यहाँ पर नीचे आपको गौटिट का बटन दिख जागा इस पर आपको क्लिक करना है जो भी परमिशन मांगे आप अलाओ कर दीजेगा ताकि यहाँ बच्चे से वर्ग कर सके यहाँ पर आप सब कुछ हाइट कर सकते हो फोटो वीडियो अप्लिकेशन किसी को कुछ पता नहीं चलेगा जब भी कोई इस app को ओपन करेगा तो सिंपल एक कैल्कुलेटर ओपन हो जाएगा सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड क्रियेट करना होगा यहाँ पर देखिए लिखा गया है चारंगो का पासवर्ड क्रियेट करिए तो हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं पासवर्ड चारंगो का इस तरीके से आपको टाइप करना है उसके बाद नीचे जो इक वाल आइकन है इसपर CLICK कर देना है अब वोई password डूबारा डाल कर आप confirm कर दीजीए उसके बाद Equal वाल वाल ब्टन पर CLICK कर दीजीए तो यहां पर हमारे जो password हो रेडी हो चुका है अब यहां पर आपको एक security question कर लेना है और उसके बाद यहां पर आप कुछ भी आंसर दे सकते हो यह यहां पर इसलिए पूछा जाता है अगर माली जे फ्यूचर में आप पासवर्ड भूल जाते हो तो इस आंसर का यूज करके आप यहां पर अपना जो पासवर्ड है उसे रिकवर कर पाऊगे अगर क्लिक कर दिजिएगा आपको ध्यान रखना है आपने क्या से क्योरिटी कोश्चन सलेट किया है और उसका अंसर आपने क्या दिया है आप चाहिए तो इसका स्क्रें सौड भी लेकर रख सकते हो अब आपको गॉटिट पर क्लिक कर देना है अब यहां पर देखिए कुछ इस तो यहाँ पर आपको option मिल जाएगा आप camera से भी direct photo click करके यहाँ पर hide कर सकते हो या फिर gallery से भी कोई भी photo select कर सकते हो इसके अलावा अगर आप कोई folder hide करना चाहते हो तो उसका भी option यहाँ पर दे रखा है तो हम gallery select करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो अभी हमने एक video यहाँ पर search कर लिया है उसके बाद नीचे आपको hide option देख जाएगा यहाँ पर आप जैसे ही click करोगे तो वो जो video या फिर जो भी photo आपने select करा है वो आपकी gallery से गायब हो जाएगा और वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा तो देख सकते हो आप आप आचुका है video यहाँ पर अब अगर future में आपको और भी यहाँ पर hide करना है photo या फिर video या फिर कोई application तो प्लस वाले button पर click करके आप hide कर सकते हो तो हम back करते हैं आपको बता देता हूँ किस तरीके से आप अपने hide की हुए photo को view करोगे तो यहाँ पर देखिए हमने exit कर दिया है इस application को अब यहाँ पर देखिए कोई बता नहीं सकता कि यह एक hide app करने वाला application है मतलब कोई भी file आप इसमें hide कर सकते हो तो अभी आप देख सकते हूँ बिल्कुल normal सा calculator देखने को मिल रहा है अगर आप इस open करते हो तो देखिए सिर्फ एक calculator ही है अगर आप यहाँ पर कुछ भी type करते हो तो कुछ नहीं होगा मतलब एक normal सा calculator है यहाँ बता आपको पड़ता है यह calculator के साथ फोटो और वीडियो हाइट करने वाला भी application है तो यहाँ पर अगर आप हाइट की हुए फोटो वीडियो देखना चाते हो तो सिर्फ आपको यहाँ पर अपना password टाइप करना है तो देखिए हमने यहाँ पर password टाइप कर दिया और उसके बाद equal value बटन पर जैसी आप क्लिक करो कि तो आप देख सकते हो आपके सामने आ चुका है आपका हाइट किया हुए फोटो और वीडियो गैलरी वाले option पर जैसी आप क्लिक करो कि तो देख सकते हो आप मर वीडियो को ऑप हाई किया हुआ यहाँ पर आ चुका है अब अगर आप आप हाइट किसनल पैथ परHello चाते लीजेगा और अनब कर दिजेगा कкогоम Lum delivered ने करते ही वहाही में फोटों को हाईड्य और हाइड गाभर सकते हो अगर माद स्थेुशर में आप यहाँ पर गलती से आपने इस application को delete कर दिया तो भी डढ़ने की बात नहीं है जब आप दुबारा इस app को install करोगे तो जितना भी आपका photo और video इस application के अंदर है वो दुबारा से वापस आ जाएगा अगर आप password भूल जाते हो तो आप आसानी से password को recover भी कर सकते हो और यहाँ पर देखे एक setting का icon नीचे की side यहाँ पर आप क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको recovery email add करने को option आ जाता है अगर यहाँ पर आप recovery email add करते हो तो मालेजी अगर future में आपने गलती से भी इस application के अंदर का जो भी data यानी photo video है delete कर दिया है तो उसे आप recover कर पाओगे simply आपको यहाँ पर आना है recover lost files पर इस पर आप click करोगे तो scan आपको click करना होगा तो जितने भी आपने files और video वगरा यहाँ से delete किये हैं गलती से वो सभी वापस आ जाएंगे तो इस तरीके से आप यहाँ से data भी recover कर सकते हो मैंने आपको बता दिया कि इस तरीके से इस application को use करना है अगर आपका अभी भी कोई शवाल है तो comment box से comment करिए मैं reply ज़रूर करूँगा यहाँ पर किसी भी application को hide करके भी आप use कर सकते हो तो मैंने आपको बता दिया और अगर आप google वगेरा से कुछ download करना चाहते हो तो इसी के अंदर आप आपकर download भी कर सकते हो और hide भी कर सकते हो तो सब कुछ मैंने आपको बता दिया इस application के बारे में एक hidden application है जो काफी useful है अगर आप कुछ भी hide करना चाहते हो तो इसके अंदर बड़े यह असानी से आप hide कर सकते हो मैं मिलता आप से नेक्स्ट वीडियो में Goodbye